नमस्कार दोस्तों मैं दीफक सोनी कंसर्ट फ्रूट्मेकर जीन दिश्ट्री खर्याना से मेरा कॉंटेक्ट नमबर है डबल माइन टू एटू फोर वन डबल जिरो तरी आप मुझसे बासरी पर्शेज करने के लिए संबब कर सकते हैं आज बनाइये मैंने ये सी बेस की बासरी ये लगबग 34 इंच लंबी है और ये बासरी आज बनाइये सुंील रावद जीए के लिए आप रहते हैं और दूकॉता वैस्ट बंगाल जो उनको ये उसी बेस की बासरी इक Rights वेश्ट में पंदरा संब फार है उनको वेजने से पहले आपको इस बास्तुरी की सांड के वारे मारे आपको कि सुरूने साथा हूँ इस बास्ती का सांड की आप देखी लिए 15 100 रुपे की बास्तुरी इस सी बेस की है उपर फिंगर ओल इसमें 6 है टोनिंग ओल इसमें होता नहीं है बिना टोनिंग ओल की बासरी है यह लोइंग ओल प्लस 6 फिंगर ओल कीमत है पंदरा सो रुपे की विद बैग फ्राई बंबू की बासरी है कस्टमाइज है आप देखते हैं राइट एंड परसन के लिए कस्टमाइज बासरी राइट एंड बजाएंगे तो परफेक्ट बजाएगे यह मैं वैसे लेफ्ट एंड हूं इसको बजाने की कोशिस करत काओ में आपके सामने कि मुझे मेरे चैरे को उधर लेगे जाना पड़ता है क्योंकि इसका जो ब्लॉइंग और यह ऐसे राइट की तरफ जुका हुआ है और मैं लेफ्ट ही बजाने वाला हूं आप देखता है यह ब्लॉइंग ओल आप यह रही पोजिशन यह ब्लॉइंग उधर की तरफ जुका हुआ है तो आप मुझे क्या करना पढ़ रहा बजाने के लिए ऐसे जुक्के बजाना पढ़ रहा प्लॉइंग इसमें होल में अब यह बासरी बिल्कुल वैल्टून मिलेगी ए फोर फोर्टी टून है यह इतनी सथी क्यों है आप इसका कारण जान लीजिए यह सथी इसली है क्योंकि देखिए आप यह जो बाहसरी का बैंबू है अलका सा अंडाकार सेपका है लेकिन मैंने कुछ इस्ते के से बनाया है यह एक बढ़ाने में को जिक्ळ नियागी अगर इसको इस तरीके से बनाते खडा करके तो यह अंडा ऊपर बंजाता अब इसमें यह बनाने का तरीका है इस फ्लैट वाले इसे को ऐसे कर दिया है आकी बढ़ाने में आसानी हो और कस्टमाइश देखिए इसको मैंने कस्टमाइज बनाया है यह देख सकते हैं आप कस्टमाइजिशन में यह तीन होल अंदर की तरफ है राइट हैं और ऊपर के तीन होल यह आप देख सकते हैं जब राइट हैंड प्लेयर को बजाएंगे तो उनके लिए बड़ी कमफर्टेबल इस तरीके से लोगों तो मुझे गर्दन को जुकाना पड़ रहा है लेकिन राइट हैंड वाले को अच्छा निकरना पड़े रहा है वह अराम से कमफर्टेबली इस तरीके से बढ़ा पाईए यह तो ऐसी बासरी वेल तून कम कीमत में आप किसी दूसरे ब्रेंड जो बासरिया है जिनोंने अप कि दीस पीस तीस साल पहले बढ़ा लिए है क्योंकि नाम हो गए है इसलिए कीमते आस्वांच हो रही है बास का टुकड़ा मैं आपको बतायाता हूं यह बास का टुकड़ा सिरफ और सिरफ दोसो डाइसो तीन सो रुपे का है किसी ब्रेंड का 500 का मालों लेकिन 9000 रुपे की कीमत बासरियों की जिस्टिफाइड नहीं है जो लोग 9000 की बासरियां बता कर कि वो लोग वेल्टून होती हैं प्रोफेशनल होती हैं बनाने का तरीका सारा एक होता है वो आपको बेकूप बनाते हैं जो लोग कहते हैं कि सस कि क्यों हो सकती है है वो हमारी सोच हैं क्या में 500 रुपे कमाके में नगयर। है या मैं 6000 कमाने पर दोब कर रहा है उसको भी 2000 रुपे कमिशन का देना है क्यों देना है कि अधारेट कस्टमर को बेचेंगे सश्टी कीमत पर बासरी बजाएंगे लोग दौआएं भी देंगे और और सश्टी कीमतों में इंदुस्तान के अंदर बासरी मिलेगी यह तो चाइना वाले भी इस फिल्ड से तरह वाकिव नहीं है नहीं तो यह 9000 रुपे की जो दाम कर रखे हैं लोगों ने साड़े 9000 रुपे तरद जा रुपे यह सारे दरती चार्टेंजर आएंगे ताम कि मै आपका अपना पैसा है आप यह बड़े बड़े लोगों की बातों में ना आएं कि बासुरी आपके सामने बज रही है कैसी बज़री है आप लोग उसके आवाज भी सुन रहे हैं इतना सुर्का ग्यान आप सब के अंदर है तो फिर मुझे पताने की जूरती नहीं कि कर सकते हैं मेरा कॉंटेक्ट नंबर है डेबल लाइन 282-41003 थैंकि दोस्तों नमस्कार